जहिन साथियो मैं जेपी सर आपके अपने YouTube चैनल The Study Express में स्वागत करता हूँ साथियो मैंने कल अपने YouTube चैनल पर एक वीडियो डाला था अलेबरा का पहला लेक्चर जिसको अगर आपने नहीं देखा है तो जा करके देख लिजिए जिसका लिंक description में आपको मिल जाएगा साथियो मैंने कल कुछ अलेबरा की basics बताई थी आज हम उसी को continue करते हुए और सारे examples और questions देखेंगे जैसे कि examples शुरू करते हैं अगर आपको कहीं पे x square प्लस 1 upon x square की value अगर कुछ भी दे दे जैसे मान लिजिए 7 दे दे और आपसे पूछ लिए जाए x की power 4 प्लस 1 upon x की power 4 इसकी value बताईए तो क्या होगा जैसे कि इसके पहले मैंने बता चुका था आपको अगर x plus 1 upon x कुछ भी given m तो आपको value निकालने के लिए देता है x square प्लस 1 upon x square की value जिसको मैं कल बता चुका हूँ given का square मतलब m का square करेंगे और इसमें से 2 minus करेंगे इसी परकार अगर यहां पे देखा जाए तो यह value आपको दी हुई है x square plus 1 upon x square की इसको अगर 7 दिया हुआ है अगर आप चाहें तो x की power 4 plus 1 upon x की power 4 निकालने के लिए आप दो तरीके अपना सकते हैं या फिर इसका whole square कर देजे दोनों बगल दोनों साट जैसे ही आप इसका whole square करेंगे तो यह हो जाएगा x की power 4 plus 1 upon x की power 4 plus 2 into x square into 1 upon x square is equal to 49 x square से x square कट जाएगा और यहां पर आपको मिलेगा x की power 4 plus 1 upon x की power 4 is equal to 49 minus का 2 means 47 यह आपका answer होगा साथियों इतना आप अपने exam में नहीं करेंगे आपको direct करना होगा अगर x की power 2 मतलब x square plus 1 upon x square की value 7 दिया हुआ है अगर आपसे पूछा जाए x की power 4 plus 1 upon x की power 4 तो आप direct दिये हुए का square means 7 का square करेंगे और इसमें से 2 minus करेंगे तो हो जाएगा 47 आपका answer साथियों कल मैंने आपको एक question कराया था जिसको जो question था 3x plus 1 upon 2x की value 6 दिया हुई थी और आपसे पूछा था 9x square plus 1 upon 4x square की value क्या होगी जिसके लिए मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले इसका square करेंगे उसमें उसे 2 into a into b करते हैं 2 into a into b करते हैं जिसमें a की value 3 है और b की value 1 upon 2 है b की value 1 upon 2 है देखिए इसको करने के लिए मैंने कर बताया था 6 का square minus 2 into a b a के जगा पर 3 और b के जगा पर 1 by 2 था 2 से 2 कट गया था और यहाँ पर आपको 33 answer आया था मैंने कल के वीडियो में बताया था लेकिन आप यहाँ पर ध्यान देंगे यहाँ पर 3x है तो यहाँ से आपको 9x square की value पूछिए यहाँ पर 1 upon 2x है यहाँ पर 1 upon 4x square की value मतलब 3x का square आकर के यहाँ पर पूछा जा रहा है और 1 upon 2x की value को square करके पूछा जा रहा है लेकिन हर बार ऐसा होता नहीं है एक जानल थोड़े से questions को change करने की कोशिश करता है जैसे कि मान लिजिए आपको ax plus 1 upon bx की value कुछ भी दे दे मान लिजिए m दे दे और आपसे पूछ दे कि बताइए b square x square plus 1 upon a square x square की value क्या होगी अब तो बहुत समस्य होगी क्योंकि पहले मुझे ax की value दे करके ax square पूछा जाता था लेकिन ax की value दे करके b square x square की value पूछा गया अब तो काफी समस्य होगी डरने की कोई जुरत नहीं है सबसे पहले हम क्या करेंगे ax को bx में convert करेंगे और bx को 1 upon bx को 1 upon ax में convert करेंगे तब ही जाकर कि मेरा question solve हो पाएगा क्यूंकि इसको मुझे लाने के लिए मुझे bx plus 1 upon ax की value चाहिए इसी से मैं इसे find out कर सकता हूँ अन्यत्या ऐसा करना बहुत मुझेल होगा आए इसको bx plus 1 upon ax में convert करने की कोशिस करते हैं अगर ध्यान से देखा जाए तो अगर मैं पूरे equation को b by a से multiply कर दूँ पूरे equation को b by a से multiply कर दूँ ax plus 1 upon bx जब lhs में किया है तो हमें rhs में भी करना होगा तो m को भी multiply कर देंगे b by a से तो जड़ा ध्यान दीजिए यहां से a से a कट जाएगा b by a से multiply करेंगे तो यहां पे हो जाएगा bx और plus b से b कट जाएगा यहां पे हो जाएगा 1 upon ax और इसकी value होगी m into b by a और इसके बाद से यह वारी value निकाला बहुत ही असान हो जाएगा आएगे इस पे कुछ examples और questions देखते हैं एक्जाम्पल जैसे कि अगर आपको देदे 2x plus 1 upon 3x की value 8 देदे 2x plus 1 upon 3x की value 8 और आपसे पूछ दे 4x square plus 1 upon 9x square की value क्या होगी यह तो करना आपको असान होगा यह करना असान होगा क्योंकि यहाँ पे 2x दे रखा है और 4x square की value पूछ रखा है यहाँ पे 3x दे रखा है और 1 upon 9x square की value पूछ रखा है लेकिन examiner में इस concept में बनाएगा तो यह question ना दे करके क्या करेगा आपको देगा 9x square plus 1 upon 4x square की value बताइए अब करना क्या पड़ेगा हमें यहाँ पे 2x दे रखा है 2x को पहले 3x में convert करेंगे और इस 1 upon 3x को 1 upon 2x में convert करेंगे उसके बाद ही यह question solve हो पाएगा ऐसा करने के लिए हमें इस पूरे equation को 3 by 2 से multiply करना पड़ेगा अगर मैं पूरे equation को 3 by 2 से multiply कर दूँ तो मुझे देखते हैं क्या मिलता है is equal to 8 into 3 by 2 3 by 2 से multiply करते यह हो जाएगा 12 और यह हो जाएगा 3x plus 1 upon 2x की value अब आ जाएगा 12 और इससे अभी यह आप आसानी से निकाल सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा दिये हुए का square मतलब 12 का square minus 2 into सिर्फ दो ही नहीं घटाएंगे यहाँ पर A और B दोनों साथ में हैं इसके पहले बारे lecture में आप देख सकते हैं A और B जब कभी भी same ना हो तो हम क्या करते हैं A और B इसके साथ multiply करके घटाते हैं 3 into 1 upon 2 2 से 2 कट जाएगा होगा 144 minus 3 means 141 इसका answer होगा ऐसा ही एक example और लेते हैं फिर दोसरे type के questions पर चलेंगे अगर आपको देदे 2x plus 1 upon 5x की value 6 2x plus 1 upon 5x की value 6 देदे और आपसे पूछे कि बताइए 25x square plus 1 upon 4x square की value क्या होगी तब आप इसे कैसे करेंगे इसकी value पूछ सकता है तो सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ 25x square मतलब मुझे 5x चाहिए उसी का तो square करेंगे तो 25x square मुझे मिलेगा तो मैं 2x को 5x में convert करने के लिए पूरे equation को मैं 5 by 2 से multiply कर दूँ LHS और RHS दोनों में अगर मैं 5 by 2 से multiply करता हूँ तब जा करके मुझे मिलेगा 5x प्लस 1 उपन 2x की value यह कट जाएगा आपको 3 times में यहाँ मिलेगा 15 5x प्लस 1 उपन 2x की value 15 हो गई अब आप इसको असानी से निकाल सकते हैं पंदरक स्क्वाइर 225 माइनस 2 इन 2 अब यहाँ पर A और B लेंगे A की जगह पर 5 और B के जगह पर 1 उपन 5 1 उपन 2 होगा 1 उपन 2 2 से 2 कर जाएगा 225 माइनस 5 इस इकवल टू 220 आपका एंसर होगा अगे आगे बढ़ते हैं और एक नए टाइप का question करते हैं अगर मालेजे आपको exam में दे दे x प्लस 1 उपन 16x की value x प्लस 1 उपन 16x की value 2 दे और आपसे पूछ दे बताइए 16x प्लस 1 उपन 16x 16x square प्लस 1 उपन 16x square की value क्या होगी तो मुझे सबसे पहले ध्यान देना होगा 16x square प्लस 1 उपन 16x square निकालने के लिए अगर इसकी value कहीं से मुझे मिल जाए तो मैं 16x square प्लस 1 उपन 16x square की value असानी से निकालने के लिए अगर इस equation में 4 से multiply कर दों अगर इस equation में 4 से गुणा कर दों तो हो जाएगा यह 4x प्लस 1 उपन 4x is equal to 8 मतलब 4x प्लस 1 उपन 4x की value मुझे 8 मिल गई 4x प्लस 1 उपन 4x की value 8 मिल गई अब मैं इसे 16x square प्लस 1 उपन 16x square की value निकाल सकते हैं इसके लिए 8 का square minus 2 into अब a के जगा पर 4 होगा और b के जगा पर 1 by 4 होगा और यह 4 से 4 तो कटी जाना है तो यह हो जाएगा 64 minus 2 is equal to 62 आपका answer होगा अगर आगे बढ़ते हैं और एक और question देखते हैं इसी परकार का अगर आपको कहीं देदे 2x plus 1 upon 8x की value 3 और आपसे फिर वही question पूछ दे 16x square plus 1 upon 16x square इसकी value क्या होगी फिर आप वही करेंगे 4x plus 1 upon 4x से ही आप 16x square plus 1 upon 16x square निकाल सकते हैं तो इसको हमें 4x plus 1 upon 4x बनाना पड़ेगा 4x बनाने के लिए सबसे पहले इसे हमें 4 बनाने की सोचते हैं इसे 4 बनाते ही पूरा का पूरा equation 4x plus 1 upon 4x बन जाएगा अगर पूरे equation को 2 से हम multiply कर दें तो यह हो जाएगा आपका 4x plus 1 upon 4x की value 6 अब इसकी value आते ही आप इसको find out करेंगे यह होगा 6 का square minus का 2 यह हो जाएगा 36 minus 2 34 आपका answer होगा ऐसा नहीं कि हम सारे question में multiply करके ही equation बना रहे हैं कुछ question ऐसे भी होंगे जिसमें जोडा भी जा सकता है जिसमें घटाया भी जा सकता है add, subtract, multiple, division कुछ भी मुझे करके इस equation को बनाने के लिए मुझे कौन सी equation की जोरत पड़ेगी इसको हम ध्यान में रखते हुए सबसे पहले उस equation तक पहुँछते हैं जैसे कि एक अगर अलग टाइक पर question देखते हैं देखिए अगर मालीज़ आपको देदे 25x plus 1 upon x की value 20 और आपसे पूछ दे 25x plus 1 upon x की value 20 और आपसे पूछ दे 25x square plus 1 upon 25x square की value क्या होगी बताइए आप इसको करने के लिए देखिए मुझे इसको 25x square तभी बन पाएगा अगर ये 5x हो आप खुछ सोच के देखिए इसको 5x बनाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए क्या 25x को 5x बनाने के लिए मुझे 5 से divide कर देना चाहिए अगर मैं पूरे equation को 5 से divide कर दूँ तो ये हो जाएगा 5x plus अगर आप इसको 5 से divide करेंगे तो ये हो जाएगा 1 upon 5x is equal to इसको 5 से divide करेंगे तो 4 और आप इससे असानी से अभी ये बना सकते है 4 का square 16 माइनस का 2 is equal to 14 आपका answer होगा आईए के गवाव example लेकर करके समझते हैं अगर आपको दे दे 10x plus 1 upon x की value 8 और आप से पूछ दे 25x square plus 1 upon 4x की value क्या होगी तो सबसे पहले मुझे जो पूछा गया है इस पर ध्यान देंगे और पता करेंगे कि ये किस से मुझे बनाया जा सकता है ये किस से बनाया जा सकता है इसको अगर ये देखा जाए तो ये बनाया जा सकता है 5x plus 1 upon 2x की value अगर मुझे कहीं से मिल जा है तो मैं इससे ये solve कर सकता हूँ देखे 5x बनाने के लिए क्या मैं इसको 2 से divide कर दूँ 2 से divide करते ही ये हो जाएगा 5x plus 1 upon 2x जब LHS में 2 से divide किया तो RHS में 2 से divide करेंगे 8 को 2 से divide करते ही ये हो जाएगा 4 मतलब इसकी value क्या मिल गई जी 4 इसकी value 4 मिल गई अब इससे हम ये find out कर सकते है दिये हुए का square 4 का square 16 minus 2 into A अब A ये नहीं रहा अब A ये बन गया है 5A बन गया है और B अब 2 गुड़े 1 बटे 2 into 5 दो से 2 कट जाएगा 16 में से 5 minus करेंगे तो 11 यही आपका answer होगा आए और example देखते हैं और और नए tag पर questions को हम solve करने की कोशिस करते हैं अगर मांजने जी आपको देदे x plus 1 upon x plus 1 is equal to 6 और आपसे पूछ दे बताइए x plus 1 का whole square plus 1 upon x plus 1 का whole square क्या होगा आपको देखिए पूछा दिया है x और पूछा है x plus 1 1 upon x plus 1 दे रखा है और पूछा है 1 upon x plus 1 का whole square मतलब अगर मेरे पास यहाँ x की जगा पर x plus 1 डाता है तो इसको हम अस्तानी से solve कर सकते थे अगर x की जगा x plus 1 लगाना हो तो हमें दोनों बगल यानिकी LHS और RHS दोनों साइड में 1 add करना पड़ेगा जैसे की x plus 1 मैंने 1 add कर दिया plus 1 upon में x plus 1 तो दे ही रखा है जब LHS में 1 add किया तो RHS 6 में भी 1 add करना पड़ेगा 6 में जब 1 add करेंगे तो यह 7 हो जाएगा अब इससे मुझे यह निकानों आसान हो जाएगा इसकी लिए 7 का square माइनस का 2 और A के जगे पर क्या होगा 1 upon A के जगे पर होगा x plus 1 और B के जगे पर होगा 1 upon x plus 1 जो की कटी जाना यह तो कट जाएगा तो सिर्फ 2 माइनस कर देंगे तो यह हो जाएगा आपका 49 और 49 में से 2 माइनस करेंगे तो होगा 47 answer आईए एक और question लेते हैं अगर आपको दे दे x plus 1 plus 1 upon x plus 4 की value 2 और आपसे पूछ दे x plus 4 का whole square प्लस 1 upon x plus 4 का whole square क्या होगा तो आप फिर मैं वही बार बर बता रहा हूँ यहाँ x plus 1 है और आपको चाहिए x plus 4 इसको x plus 4 बनाने के लिए x plus 1 को x plus 4 बनाने के लिए आप इसमें 3 add करेंगे तो यह हो जाएगा x plus 4 plus 1 upon x plus 4 तो पहले से दिया हुआ है जब lhs में 3 add किये तो rhs में 3 add करना पड़ेगा 2 में 3 add करेंगे तो यह हो जाएगा 5 अब इससे मुझे यह निकालना असान होगा 5 का square 25 और इसमें से 2 minus कर देंगे 25 में से 2 minus करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 23 answer I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा अगये ऐसा एक example और लेते हैं फिर नए type पे चलेंगे जैसे मालने जी अगर आपको दे दे x plus 1 plus 1 upon x minus 5 is equal to अगर आपको दे दे 10 और आपसे पूछ दे x minus 5 का whole square plus 1 upon x minus 5 का whole square क्या होगा तो आपको मैं फिर बताऊंगा यहाँ पे x minus 5 चाहिए जबकि दे रखा है आपको x plus 1 x minus 5 बनाने के लिए क्या आप इसमें से 6 minus करेंगे जब LHS में 6 minus करेंगे तो RHS में भी आपको 6 minus करना पड़ेगा जैसे 6 minus करेंगे तो यह बन जाएगा x minus 5 plus 1 upon x minus 5 is equal to 10 में से 6 minus करेंगे तो यह हो जाएगा 4 अब 4 से यह वाली value निकालना असान हो जाएगा 4 का square 16 और इसमें से आप 2 minus करेंगे 2 minus करता ही आपका answer आएगा 14 देखिए आपको हर time आपको x plus 1 upon x माल दे करके भी आपको quality की question मिंस द्विघाज समिकरण दे सकता है जरा ध्यान दीजिए अगर x plus 1 upon x की value माल दीजिए 4 दे दे x plus 1 upon x की value 4 दे अगर आपको solve करना हो तो LCM तो x आएगा यहां से बनेगा x square plus 1 is equal to 4 अगर इसको फिर से देखें तो यह हो जाएगा x square plus 1 is equal to 4x और इसको दूसरे तरीका से लिखा जाए तो quadratic equation बनेगा x square minus 4x x square minus 4x plus 1 is equal to 0 आपको यह भी तो x plus 1 upon x की बराब is equal to 4 की value दे रखी है इस quadratic equation के form में तो जब कभी भी आपको एक quadratic equation दे तो आपको क्या करना होगा x square को हटाने के लिए किस से divide करें या फिर किस से multiply करें यह दिमाग में सोचना पड़ेगा अगर माले जी यह equation आपको दिया होता है x square minus 4x plus 1 is equal to 0 और इसे आपको पूछ देता है कि बताइए x square plus 1 upon x square की value क्या होगी यह आपसे अगर पूछ दे तो आप क्या करेंगे अगर आपको यह पता हो यह पता हो तो आप असानी से x square plus 1 upon x square की value find out कर पहेंगे लेकिन यह तो आपको पता ही नहीं है आपको देगा सिर्फ एक quadratic equation x square plus 4x plus x square minus 4x plus 1 is equal to 0 देखिए इसको करने के लिए एक काम किजिए इसमें x से क्यों ना हम इसे divide कर दे x से क्या करें क्यों ना इसे divide कर दे x से divide करते ही हो जाएगा x square upon x minus 4x upon x plus 1 upon x और जब कई भी 0 से x से divide करेंगे तो 0 ही होगा अब आये देखते हैं यह हो जाएगा x minus x x कटेगा बचेगा 4 plus 1 upon x की value 0 और minus का 4 जब RHS में जाएगा तो plus का 4 हो जाएगा यह हो जाएगा x plus 1 upon x की value 4 जब आपको x plus 1 upon x की value 4 पता चल गई तो आप आप असानी से x square plus 1 upon x square की value निकाल सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना होगा दिये हुए के square means 4 के square 16 minus का 2 यह हो जाएगा 14 आपका answer अईए इस concept को 2-3 example के साथ हम और अच्छे से समझने की कोशिस करते हैं जैसे कि मालोजी आपको दे दे x square minus 5x plus 1 is equal to 0 और आप से पूछ दे बताएगे x square plus 1 upon x square की value क्या होगी पूछ दे x square plus 1 upon x square की value क्या होगी और question mark दे दे तो क्या करेंगे देखिए आपको करना कुछ नहीं है इस equation को x से divide करेंगे जैसे ही आप x से divide करेंगे x square को x से divide करेंगे तो x बचेगा minus 5x को x से divide करेंगे तो minus का 5 बचेगा plus 1 को x से divide करेंगे तो 1 upon x बचेगा और 0 को x से divide करेंगे तो यह 0 हो जाएगा अगर इसको देखा जाए तो यह हो जाएगा x plus 1 upon x की value minus का 5 rhs में जाके plus का 5 बन जाएगा means x plus 1 upon x की value 5 दे दिया अब यहां से आप इसकी वेरोन निकाल सकते हैं जिसका होगा 5 का स्क्वाइर 25 माइनस का 2 इस इक्वल टू 23 आपका एंसर होगा अब यह और एक्जाम्पल देखते हैं जैसे कि माल लिजे आपको दे दे 4X स्क्वाइर माइनस 8X प्लस 4 इस इक्वल टू 0 और आपसे पूछ दे बताईए 4X से डिवाइड कर दू 4x से divide कर दूं तो यह हो जाएगा 4x से divide करने पर 4x square upon 4x दीरे दीरे concept सिखा रहा हूं इसके बाद से मैं direct sort में करूंगा 4x 8x upon में 4x plus 4 upon 4x is equal to जब 0 में आप divide करेंगे 4x से तो यह तो 0 होई जाएगा ऐसा करने के बाद आपको यहां से 4 से 4 कटेगा एक्स से एक्स कटेगा मिलेगा आपको x plus 1 upon x is equal to 4 से 4 कटेगा तो यहां पर बचेगा 1 upon x और यहां पर minus 8x upon 4x है तो यहां से plus का हो जाएगा right side में आके 2 अब इसको निकालेंगे x plus 1 upon x की value जब 2 आ गई तो मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूं कल से यही पढ़ा रहा हूं यह हो जाएगा 16 is equal to 0 अगर दे और फिर आप से वही पूछ ले x square plus 1 upon x square की value क्या होगी बताएगे आप पूरे equation को अगर 16 से divide कर दे 16 x से divide कर दे तो यहां पचेगा x minus का 3 plus का 1 upon x is equal to 0 अगर पूरे को आप 16 x से divide कर दे 16 x से तो आपको बचेगा यहां पर x minus 3 plus 1 upon x is equal to 0 या फिर x plus x plus 1 upon x is equal to 3 और जब यह हो गया x plus 1 upon x की value 3 आगई तो आप असानी से x square plus 1 upon x square की value find out कर सकते हैं इसकी value होगी 3 का square 9 minus 2 is equal to 7 आपका answer होगा I hope आज का video आज का class आपको समझ में आया होगा कल से हम a minus b का whole square शुरू करेंगे आज a plus b पर इसके पिछले lecture में a plus b के whole square पर पूरे जितने concept थे मैंने उसको clear किया उस पर बहुत सारे questions किये मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार थेंक यू